हैं hellos students है आज हमों सेप्ट के बारें मिस्टार्ट करेंगे फिजिकल किमिस्टी नुमरिकल सेक्षन है say के और नुमरिकल टॉपिके साब मैं मोल कॉंसेप्ट का बार-बार यूज़ोता हैं कहां ही जाता है कि physical chemistry का दो pillar है दो tools है एक mole और दूसरा ecovalent ये दो physical chemistry का tools का लाता है physical chemistry chemistry का numerical part है और physical chemistry को बहतर काम करना है इसके लिए दो tools लेते हैं पहला है mole concept दूसरा ecovalent ये दोनो physical chemistry का दो topic है और इस दोनो topic का पूरे physical chemistry में जितने भी numerical topic हैं सब में बार बार यूज होता है इसलिए हम इस physical chemistry को tools को करते mole और कुबाले ये दो tools है mole concept के बारे में बात करें mole concept को फार्दा दो part में माठा गया है mole concept part one और mole concept part two mole concept part one में basic mole concept जो इसको रियल में mole concept कहा जाता है और mole concept part two में advanced mole concept जिसको हम astrochimity करते हैं आज अस्टडी करेंगे mole concept part one और देखेंगे कि 15 से 20 मिट में mole concept part one का recovery कैसे क्या जाए इस पर देज़ साथा कमसे सक्षिन का सवाल भी solve करेंगे चलिए तो इस्टार्ट करते हैं mole concept part one mole concept part one में study करें concept about particle, mass, volume and density के बल यही चार पॉइंट है जिस पे आप फोकस कर सकते हैं mole concept part one अक्सर सवाल यही चार पॉइंट से आपका आईडाईज होता है कभी particle के बारे में काम करना है कुछ सवाल मास के बारे से मास से कोरिटेट है कुछ सवाल वालूम से कोरिटेट है और लास्ट मुनिट में डेंसिटी के बारे में काम करेंगे चलिए तो mole concept part one में concept of particle के बारे में mole हमारा Latin word है concept of particle मैं सबसे पहले mole के बारे में study करते हुँ मूल लैटिन वर्ड है साइंस का मोस्ट अपदी वर्ड या तो ग्रिक वर्ड है या लैटिन वर्ड अक्सर भी हार बोर्ड के स्टुएंट आते हैं पत्ना में और इंग्लिस से उसे डर लगता है सुभावी कहा है कि इंग्लिस मीडियम में आप वर्क नहीं किये हैं तो दर्ना लाजमी है लेकिन इतना समझेजिए कि कि किसी भी इंग्लिस टीचर के पास आप स्टड़ी करके के मिस्टी टर्म को आप नहीं समझ सकते हैं कि मिस्टी में जो भी टर्म है या तो ग्रीक वड़े और येटिस बर्द है एक कि मिस्टी वाले सर रहिए आपको कि मिस्टी के तर्म समझा सकते हैं यह हमारा इंग्लिस वर्ड नहीं है यह लेटिन वर्ड है जिसका अर्थ होता है मिन्स कॉलेक्शन यह फंडामेंटल यूइट है और देने वाले साइन्टिस्ट एफ गादोसा मौल हमारे समाज में काफी मिलता जूलता तर्म है दर्जन दर्जन के बारे में तो आपको पता ही होगा कि कॉलेक्शन ओफ ट्वेल पार्टिक्ल्स इज नौन एज दर्जन ठीक उसी तरह मौल हमारा कॉलेक्शन ओफ 6.02 इंटू 10 पर पावर 23 पार्टिक्ल्स को हम एक मौल करते हैं एक मौल में पार्टिक्ल्स की संक्या होता है 6.02 इंटू 10 पर पावर 23 पार्टिक्ल्स इसी को हम एने पार्टिक्ल्स काते हैं वेर एने जो है एवगाड्डो नम्मर जिसका वहलू होता है 6.022 इंटू 10 पर पावर 23 और इसका यूनिट होता है पार्ट मौल से पुछआ जाएगा, एक मोल में पार्ट की संक्या कितना होता है उटा, 6.02 1233, अभगाडो नमर का वेलू के उता है इतना ही होगा और एने का वेलू कितना होता तो 6.02 nt 1023, चलिए मोल और पार्ट किल में निरियेस्टल के वारें बात करें, पुई जस्ट अस्टडी कर चुके हैं कि एक मॉल में पार्टकिल की संख्या 6.02 x 10.23 होता है जिसे हम एबगाडो नमबर भी करते हैं इसी का तीसा नाम है एने पार्टकिल एबगाडो नमबर कोई छोटा मुटा नमबर नहीं है एक लाज नमबर के कोलेक्शन को हम एबगाडो नमबर करते हैं अब गाड़ो नमर को अगर समझना है तो एक छोटा सा एक्जामपल सा समझे कि अगर किसी स्टुडेंट को एक मोल रुपिया दिया जाए उसके कॉंट में है अगर एक मोल रुपिया उसके कॉंट में है और कंडिसन दिया जाए कि एक सकेंड में अगर दस लाक रुपिया किया जाएगा आप जानते हैं कि मेहत का जनक जो है वो भारतिय हैं और बिहार के हैं और इभाठ हैं और बरिया साही से जब कल्कुलेट आप कीजिएगा तो लगवग लगवग 20 अरब साल लगेगा यानि 10 लाक रुपिया एक सकेंड में खच करने के बावजूद भी उस रुपिय को खच करने में एक बारो नम्मर रुपीज को खच करने में आपको 20 अरब साल लगेगा जब से हम हो समाले हैं तब से कौंटिंग इस्टार्ट के तो 2000 अभी चला है कि इसका में तब हजाद तक पहुंचें आओ और आप खच करना है तो 20 अरब साल मतब कई सो बस आपको जनम लेना परेगा हाजारों बस बस जनम लेना परेगा तभी बड़ नमर को आप खच कर सकते हैं इतने बड़े नमर का क्लेक्षन एवगार्ड ओन नमर है इस मूझ कर थे एषमें, दो बाधों को वारे में ड्टेल सा स्टुडी करना है पहला तो, इतने बरे नम्मर का कलेक्शन के पीछे क्या राज दूरा इस नम्मर को अ बगाड़ो सामने कAyसे कौउंड किते इस बोनों को वारे में डेट्टेल सा स्टुडी करेंगे इतना पता चल गया कि मोल टर्म जब भी यूज करना है माइक्रो पाट्किल के लिए क्यों मैक्रो पाट्किल का कोलेक्शन पोसेबूल नहीं है इसलिए मोल टर्म यूज फोर माइक्रो पाट्किल और माइक्रो पाट्किल कई होते हैं है मारा इस्वाधी मरा प्रध्र हें मैक्रो पाट्किल मैक्रो पार्ट में समय से ज्याधा डर लगता हैविव स्वेख्टी मैक्रो पाट्गल लिकुष में जो बार-बार यूज होगा वह है अग्र मॉलीकुल और आइन का एक टर रूज पोर सिंगल एलेमेंट एक्टम मॉलीकुल यूज पोर मॉलेमेंट एक से ज्यादा एलीमेट है तो उसके लिए ये मोलिकुल यूज करेंगे और आयन यूज़ फोर चार्ज यश्पेसिश जिसपे पल्स या मैनल या जैसे आपका शोडियम हो गया, जिंक हो गया, हिलियम हो गया, सिल्वर हो गया, गोल्ड हो गया, यह सब के लिए एटम तर मुज़ करें क्योंकि ये सब सिंगल ऐलमेंट ह पारें बात करें तो H2, N2, O2 यह सब polyatomic element है और इसके लिए molecule term यूज करते हैं, H2O compound है, इसमें दो atom है, दो type के atom है, दो hydrogen है, एक oxygen है, total atom के संख्याद थिरी है, फिर से देख लिए है, H2O की बात करें, H2O में दो type के atom है, hydrogen और oxygen, जिसमें hydrogen के संख्याद दो है, और oxygen के संख्याद एक है, CH4 के बारें बात करें, यहां भी दो type के atom है, जिसमें hydrogen 4 और carbon 1 है, L2SO4 का होल 3, इसमें 3 type के atom है, और total atom के अगर संख्याद क्याद आजाए तो अलमुनियम 2 है, sulfur 3 है, और oxygen 12 है, total 17 atoms है, इस सभी का छोटा का molecule होगा, और उस molecule के अंदर atom calculate कर सकते हैं, जैसे अलमुनियम सल्फेट के बारें बात करें, एक molecule में total 17 atoms होते हैं, आयन के बारें बात करें, आयन यूज 4, चार्ज स्पेसिज, जिस पे पलस या मैनस चार्ज हो, जैसे अमुनियम आयन हो गया, एलमुनियम 3 पलस हो गया, कार्वोनेट आयन हो गया, CO 3 मैनस मैनस, नाइटेट अनो 3 मैनस, जैसे कोई यहां पर काम किये हैं, तो यहां से कुछ सवाल आता है, आप से पूछा जारा है, वन मॉल आप केल्सियम, वन मॉल में पार्टकिल के संक्या 6.02 इंटू 10 पर पावर 23, यह तो एक मॉल का भीलू लिखें अभी यह एक मॉल किसका हा है? कैलसियम का, यहां से लिखेगा कैलसियम का एक मॉल है, और कैलसियम हमारा single element है, इसके लिए always जब भी यूज़ करेंगे अगर यहां मॉलिकूल या आैं लिखेंगे, तो बहु गलत हो गया, जैसे आपका इन्टु इतना और इतना को तो एने भी करते हैं थ्री एने अब वाटर है वाटर के यूज करेंगे मॉलीकुल्स अगर आपको कहा जाए फाइम मॉल आफ तो फाइब इन्टु एने और एन्टु पोल्स है इसके लिए हम यूज करेंगे यही एकर्ण मॉलीकुल्स और आइन को आगे चल म करते हैं पाइब उस्कामघ आप पार्टिस कल्कुलेट कर सकते हैं अगर मॉल का डाटा गया थेता मोल का डाटर दिया था 3 तो पार्ट किल्स होगा 3 एने मोल का डाटर दिया है 5 तो पार्ट किल्स हो गया 5 एने अगर मोल 10 दिया रहेगा तो पार्ट किल्स 10 एने मोगा अगर मोल X दिया रहेगा तो पार्ट किल्स X एने होगा यहां से हम कह सकते हैं, number of particles, number of particles, is equal to mole into na, mole में na से गुना करेंगे, particles निकल जाएगा, अगर mole निकालना है, तो कहेंगे, number of particles, number of particles by na, इसका मतब मोल का पहला फनमुला आया, number of particles by na, इसे पर कुछ सवाल देखते हैं, कमसन सक्षन का, नीट 2011 में सवाल पूछा गया था, find the number of atoms in 0.1 mole of a triatomic gas, triatomic gas मतलब तीन atoms से बना हुआ गयस है, चलिए इसको solve करते हैं, solution या देखें, आपको दिया हुआ है triatomic gas, triatomic gas मतलब तीन atoms से बना हुआ गयस है, इसकी mole की संख्या दिया है, mole आपका 0.1, अब triatomic gas आपका polyatomic है, तीन atoms से बना हुआ यह gas है, इसके लिए molecule turn use करेंगे, mole से पहले molecules निकालेंगे, और molecules से atoms निकालेंगे, क्योंकि इसके लिए छोटा कन आपका molecules आएगा, mole आपका दिया है 0.1, और mole में na से गुना करते हैं, molecules निकल के आता है, यानि 0.1 na molecules होगा, और एक molecule में तीन atom है, और तीन से multiply करेंगे, यानि 0.3 na atoms होगा, यह सवाल पूछा गया था, नीट 2011, चले अगला चप्टर देखते हैं, सकेंड सक्षन पर देखते हैं, concept of mass, mass को दो पार्ट में बाठेंगे, पहला atomic mass unit के बारे में पढ़ेंगे, दुस्ता formula mass या formula weight, atomic mass unit के बारे में कहें, जिसको सौटपन में कहते हैं, AMU, AMU हाई क्या, तो simply बेंगे, a unit of weight of chemical substance, chemical substance के वजन का unit होता है, AMU, इसे तो mass का कई unit होता है, कहीं gram, कहीं kg, कहीं ton, कहीं मन, कहीं कुंटल, कहीं काईड़िट से भी यूज करते हैं, सबजी दुकान में जाते हैं, सबजी खरते हैं, केजी के हिसाब से आप बता दे, पूछते हैं rate, और सोने दुकान में जाते हैं, तो कैसे काईड़िट सोना है, वहां kg express नहीं करते हैं हिघ्स अगर subsidiion के शावल लेते हैं और घर में अगर चावल का पिधावार होता है तो से मान या सिर्ण में express करते। यह value little amount के लिए कुछ अलग unit है और excess amount के लिए कुछ other unit लेते हैं ठीक उसे अगल कि अजय कि आगर वजह चाहि उसी unit को करते है atomic mass unit, atomic mass unit real में carbon के एक atom के बार में वाग का जो वजन होता है उसी को हम करते हैं amu atomic mass unit 1 amu बराव 1 by 12 c12 इसी को करते हैं 1.66 into 10 power minus 24 gram 10 power minus 24 gram या 1 by na gram या 1 amu बरावर होगा 1 by na gram अगर 3 amu है तो 3 by na gram अगर आप से पुछार है 5 amu बरावर 5 by na gram अगर गलतिस कर देंगे 5 gram बरावर कितना amu होगा तो यह na को इदा ले जाएंगे यानि 5 into na amu बरावर ग्राम से हम amu निकालेंगे तो na से multiply करेंगे 5 gram दिया था amu निकालना na से गुना किये और amu से अगर gram निकालना है तो na से divided करेंगे ठीक उसी तरह है मोल से आपको पार्टकिल निकालना है मोल से पार्टकिल multiply करना है na से और पार्टकिल से मोल निकालना है na से divided करना amu का वेलू जो है one by na gram होता है amu का वेलू one by na gram होता है एफगाडो सामें जो काम किये थे मोल के बारे में वो मास से कोरेटेट किये थे मोल को और one by na का वेलू one amu और one amu का वेलू करते हैं 1.66 गुना 10 पार माइनस 24 ग्राम नोट करके धियान रखना है इफ एफगाडो नम्बर decreases then atomic mass will be decreases अगर एफगाडो नमर को decrease किया गया तो उसका atomic mass भी decrease करेगा जैसे एक छोटा सा एक जाम पर लेते हैं कि कारवन का atomic mass आपका 12 है यह जानते हैं एफगाडो नमर उसकेस में यदि कारवन का जिसा कि आप जानते हैं नोन है कारवन का atomic mass अगर 12 है तो उसकेस में एफगाडो नमर 6.02 इंटू 10 पावर 23 होता है अब कारवन का अगर एफगाडो नमर को हम जश्ट दुगुना करें अगर एफगाडो नमर एने का भेलू 12.04 इंटू 10 पावर 23 की इसका मताए प्गाड़ो नमर को दुगुना करें तो मास विल भी क्या होगा just double हो जाएगा क्योंकि एफगाडो नमर डिकरीज करने पे atomic mass decrease करता और evgardo number increase करने से atomic mass increase करता है evgardo number दुगुना हो गया इसका atomic mass भी क्या हो जगा दुगुना हो जगा second note 1 mu is equal to 1 by 12 c12 है अगर 1 mu बराबर 1 by 6 c12 लिखते हैं इसका मतलब जस्ट इसको हम दुगुना कर रहे हैं यह आपका 2 से multiply mu की value में अगर 2 से multiply कर रहे हैं तो उसके atomic mass में half से decreacement होगा atomic mass आपका decreases वाए क्योंकि यहाँ 2 से आपका increasement हो रहा है तो इसके mass को क्या करेंगे 2 से decrease करेंगे formula weight या formula mass formula weight या formula mass में तीन आता है atomic mass, molecular mass और ionic mass atomic mass में होता है mass of one atom in amu molecular mass में होता है mass of one molecule in amu और ionic mass में होता है mass of one ion in amu एक atom का mass amu में निकालेंगे उसी को atomic mass करते है atomic mass एक तरह का number है जो amu के respect में बताता है जैसे किसी का वजन किसी student को खड़ा करते है उसका वजन पूचते हैं उसका वजन पूचते हैं उसका पच्चास के यह कर सकते हैं केजी के रिस्पेक्ट में वह पच्चास गुना ज्यादा वारी है जैसे एक चोटा सा एक्जामपल लेते हैं केलसियम के बारे में बात करें केलसियम का atomic mass well known है atomic mass 40 होता है इसका मतर्द कहेंगे mass of one atom of calcium calcium के एक atom का mass हो जाएगा 40 amu अगर gram में कहा जाए तो 40 by n a gram atomic mass real में एक atom का mass होता है किसमें तो amu अगर आप element का atomic mass जानते हैं तो एक atom का mass amu में बता सकते हैं अगर amu में निकल क्या है एने से divided करेंगे तो gram में निकल जाए atomic mass कुछ element का trick है और कुछ element को याद रखना है एक से 20 तक atomic number बार बार यूज होते हैं atomic number 7 होता है atomic weight 14 होता है chlorine के बारे में बात करें atomic number 17 और atomic weight 35.5 होता है तो यह बहली नहीं होता है बांके सब के लिए तो 1 to 20 बार बार यूज होता है molecular weight के बारे में बात करें mass of one molecule in amu जैसे एक एक्जामपल में लेते हैं H2O H2O का molecular weight अगर निकालते हैं hydrogen का atomic weight 1 होता है दो hydrogen है इसका atomic weight 2 होता है oxygen का atomic weight 16 दोनों को जोड़ों तो यह 18 आएगा इसका मतब mass of one molecule एक molecule का mass एक molecule water का mass हो जाएगा 18 amu अगर gram में कहा जाए 18 by any gram अगर ionic weight निकालना है यह एक छोटा से एक्जाम पर लेते हैं NH4 plus के बारे में बात करें इसका ionic weight अगर calculate करना है nitrogen का atomic weight होता है 14 और hydrogen का atomic weight 1 संख्या 4 है 4 से multiply करना है ionic weight को जब भी calculate करेंगे उसमें plus या minus charge को हम consider नहीं करते हैं ionic weight इसका total आ गया 18 इसका मतब mass of one ion 18 amu ग्राम में कहेंगे 18 by any gram यहां से conclusion यहीं निकला कि mass of one atom अगर निकालेंगे atomic weight by any gram mass of one molecule निकालेंगे molecular weight by any gram और mass of one ion निकालेंगे तो ionic weight by any gram यहनि एक atom एक molecule और एक ion का mass आप calculate का सकते हैं अगर atomic weight molecular weight और ionic weight जानते हैं इसी तीनों को एक जगाए और कहेंगे mass of single particle mass of single particles is equal to formula weight by any gram यह formula बार बार यूज़ों होता है single particle के जगाए गाए यहां atomic weight by any gram एक molecule का mass निकालेंगे molecular weight by any gram और एक ion का mass निकालेंगे तो ionic weight by any gram relation between mole and mass काफी important topic है काज़ा mole concept का part 1 का हट माना जाता है बेक्मोन माना जाता है mass और mole में रियस कई बार इसका सवाल पूछा जाता है और बार बार यह पूरे physical chemistry में mass और mole का काफी correlation है एवगाड़ोसाम में जो काम किये थे जो संख्या कौंट किये थे mass से ही number of particle को determined कि उसी के concept के वारे में देखेंगे mass of one particle we just बताये थे mass of one particle is called to formula weight by any gram अगर एक particle का mass formula weight by any gram x particle है formula weight by any into x हो जागा gram अगर एने पार्टकिल है तो formula weight by any into any gram एने ने ने कंसिल हो गया है इसका मतल़ यह तो formula weight किसमें आएगा? एने पार्टकिल को ही हम कहते हैं एने ने पार्टकिल इसकाल टू वन मोल और मास आप वन मोल इसकाल टू फर्मूला वेट गराम एक मोल के मास को ही है काते हैं मोलर मास मोलर मास मास आप वन मोल इसकाल टू मोलर मास इसका मतल़ एक मोल का मास जो आया है वो फर्मूला वेट इन गराम के ब्रावा है एक मोल का मास फर्मूला वेट इन गराम अगर थ्री मोल का मास निकालना है तो थ्री इंटू फर्मूला वेट किसमें आएगा ग्राम में आएगा अगर जैड मोल का मास निकालना है जैड इंटू फर्मूला वेट इन ग्राम इसका मतलब मास आप कल्कुलेट कर सकते हैं अगर मोल का ड़ता दिया है मोल दिया था 3 तो मास निकाले 3 इंटू फर्मूला बेट मोल दिया है Z तो मास निकाले Z इंटू फर्मूला बेट अगर मोल आपका X दिया रहेगा तो मास हो जागा X इंटू फर्मूला बेट यहां से एक मास का फर्मूला या मास वराबर मोल कुछ भी दिया रहेगा उसमें multiply करना है formula वीट से अगर मोल निकालना है मोल बराबर given mass given mass by formula वेट मोल का इससे पहले एक formula निकाले ते बराबर, number of particles by Na दोनों को अगर equate करते हैं यहाँ साही का number of particles number of particles by Na is called to given mass by formula बेट और यहाँ से number of particles का फर्मुला आजाएका number of particles is equal to given mass but a formula weight into Na यह number of particles का बारवार यह फर्मुला यह जाता है इसी पर देज साह सवाल कमसर सक्षर में पूछा गया है इसके वारे में आगे काम करें तो इसी कुंसेप में जिवमर में 2012 में पूछा गया है how many atoms are there in इतना ग्राम 4.25 ग्राम आप आमोनिया पहला कोचन हम सॉल्व करते हैं फर्स्ट कोचन आमोनिया दिया है आमोनिया का मास दिया हुआ है गीवेन मास 4.25 ग्राम फर्मुला वेट अगर निकालते हैं अमोनिया का नैटोजन का 14 और हाइडोजन का 3 17 हमको एटम्स निकालना है पहले अमोनिया के लिए मोलेकूल निकालना पड़ेगा तो गीवेन मास से पहला काम करना है गीवेन मास से मोल निकालना और मोल से मोलेकूल निकालेंगे और मोलेकूल से फ़र्दर एटम्स निकालेंगे गीवेन मास से मोल निकालना डिवाड़ेट करेंगे फर्मूला वेट से इसका मास तो दिया हुआ है आपको 4.25 जैनि मोल हो जाएगा 4.25 और फर्मूला वेट 70 यह तो वन वाइब 4 आ रहा है अब मोल से मॉलिकूल निकालना है तो एने से मल्टिप्लाइ करते हैं इसका मतलब 1 वाइब 4 इंटू एमे और एक मॉलिकूल में तीन हाइड्रोजन है एक नैट्रोजन है तोटल एटम फोर है फोर से मल्टिप्लाइ करेंगे इसका मतलब एटम की संख्या हो जागा यह तो पहला कुछन सौल है सकेंड कुछन आपका करा है की दी रेश्यों आपको और नेक्टोजन पार्टिकिलर गेस रिक्ट्रॉर को फोर को जाएड्रोजन के मास का रेश्यों दिया है वन फोरिंग तो फांदी रेश्यों आप their number of molecules oxygen or nitrogen के mass का ratio दिया है 1 is to 4 माल लेते हैं अगर oxygen का mass x है nitrogen का mass 4x है इसका formula weight 32 होगा atomic weight oxygen का 16 होता है 16 into 2 32 nitrogen का atomic weight 14 होता है 14 into 2 28 अब यहां से डोनों का molecules निकालते है molecules का formula होता है number of given mass by formula weight into n यहां भी given mass 4x formula weight 28 गुना यह दोनों की molecule की संख्या जब निकल गया तो ratio पूसे molecule of O2 बटे molecule of N2 O2 का mass आपका molecule निकाल चुके और N2 का molecule निकाल चुके इसको putting getting करेंगे तो यहां पर आपका 7 by 32 आता है तीस्सा कोच तीस्सा कोच जो नीट में पूछा गया था है दो एलिमेंट है x and y जो की combine करके compound बनाता है पहला compound xy2 और दूसरा compound बना रहा है x3 y2 इसका mole दिया हुआ xy2 का mole दिया है 0.1 और इसका weight दिया है मास दिया इसका 10 ग्राम जबकि आपका x3 y2 का mole दिया हुआ है जिरो पॉइंट जिरो फाइब और मास इसका आपका 9 ग्राम तो atomic weight निकालना है x और y का मालते फर्मूला weight यहां से निकालेंगे इसी x और y का atomic weight निकालना है इसका atomic weight x के फोर में रखते हैं और यह 2y होज़ेगा इसका formula weight 3x 3x plus 2y अब आपको mole और मास का दिया है data यहां से दो equation लाएंगे mole का तो formula आप जानते हैं given mass बटे formula weight mole आपका 0.1 given mass 10 formula weight x plus 2y यहां से x plus 2y is equal to 100 होजगा क्योंकि यह point अटाएंगे नीचे 10 जाएगा यह multiply होगा 100 इसको equation first one फिर इसमें काम करेंगे mole का formula यहां भी होई होगा given mass बटे formula weight given mass mole आपको 0.05 given mass 9 formula weight 3x plus 2y अगर इसको multiply करते हैं यहां पर यह point अटाएंगे नीचे जाएगा आपका अटेट लिए जानी 1y 20 आपका ओर 20 से जानी 3x plus 2y is equal to 180 इसको equation उता हाँ अपर्स्टोर second equation में y दोनूंगे का सिमलर है जानी प्राम equation second minus first second equation है 3x plus 2y is equal to 180 और एक्वेशन फर्स्ट है एक्स प्लस तू वार इसकोल टू हंडिर मैनस मैंस मैंस यह तो किंसी लोगे निए तू एक्स वराब हो जाएगा 80 और एक्स वराब क्या हो जागा अगर एक्स कमान निकल गया तो फार्द एक्वेशन फर्स्ट में एक्स कमान पूट करेंगे तो य कमान निकले रहे फ्राम एक्वेशन फर्स्ट एक्स कमान दिया है 40 एनि 40 प्लस 2y इसकोल 200 वाइश कोल तो जागा था यह पूछा गया था निट 2016 में अगला त्यक्स करेंगे डियेशन बित्मीन स्मॉल ऒं घिक्र को बहुत ही इंपोर्टिल्ठ है जब आप मॉड्म उर्मथàn जानके में थो अचिए को संगल करना है cmular mole और बीघर नौल का डाटा अगर a smaller mole आपको calculate करना है बीघर दिया है कैसे calculate करें और बीघर नौल दिया है smaller mode कैसे मैं की से लिखान है ज Light Commonwealth के बारे में से जानते हैं यसे एक छोटा साइक ज Bowl dealt करें हुछ अ इस्टू के बारें बात करें हैं स्टू में है हाइडोजन एक्टम के संख्याद दो होता है और ऑक्सीजन एक्टम के संख्याद इसका मतलब एक मोलिकूल एस्टुओ कंटेन करता है दो हाइडोजन एक मोलिकूल में जब दो हाइडोजन एक्टम है तो एक मोल अगर है इस तो लेंगे तो दो मॉल हाइडोजन अत्म हुआ हुआ है यह से हम कहेंगे क्या अगर मोल ऑफ हाइडोजन एक अब निकालेंगे निकालेंगे वाम ओ लॉप हो एक टो पूल ओडो थो ना क्रें क्योंकि यहां पर हाइडोजन संख्या दो कि जैसे दूसरे एपड़ के बारे माथ तो कि इसमें भी हाइडोजन एंटम अगर एनस्थरी का डाटा दिया और हाइडोजन कसा को यहां से थीन से university का मोल दिया और हाइडोजनगे टेम का मोल निकालना है शंख्या three है इसका मत्वर यहां से थाइडोजन अट निकालंगे थे से multiply करें फदर hydrogen atom का mole दिया है और ns3 का निकालना है तो जिससे आप multiply करें उसी से आप divided करें इसका मतलब यहां से mole of mole of hydrogen atom mole of ns3 into 3 इसको equation माननेंगे first और यह equation second दोनों equation को अगर equate करते हैं यहां से आपका mole of मौल of h2o into 2 is equal to mole of ns3 into 3 क्योंकि हाइड्रोजन संक्या यहां दो है दो से multiply कि यहां हाइड्रोजन संक्या 3 है 3 से multiply करें इस कम तक किसी भी दो species का mole आप बराबर कर सकते हैं बस धियान रखना है कि कोई एक element उसमें कॉमन होनी चाहिए जैसे वाटर और आमोनिया के बारे में बात करें इसमें हाइड्रोजन एक्टम कोमन था इसलिए हाइड्रोजन संक्या यहां 2 है 2 से multiply करें यहां हाइड्रोजन 3 है 3 से multiply करें अगर आपको कहा जाए मोल आफ एनस 3 इसकोल 2 मोल आफ छी एच प्रोज यहां हाइड्रोजन संक्या 3 है 3 से multiply करें यहां हाइड्रोजन संक्या 4 है 4 से multiply करें कि यह स्मॉलर पार्ट किल का आपको तीसरे एक्जामपल जाह देखें तो कि यह CNO3 कि इस दोनों के बीच अगर यह से निकालना है तुम यहां से यहीं फर्मुणा लिखेंगे मोल आफ कि ओ टू इंटू टू इसकोल टू मोल आफ के चील ओ थ्री इंटू थ्री तो कि इस दोनों में ऑक्सीजन एटम कोमन है इसलिए इसमें दो से मल्टिप्लाइ किये और इसमें थ्री से मल्टिप्लाइ किये जेही में तू टू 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 जिए पूछा गया कोचन है हो मैनी मोल आफ मैगनेसियम फॉस्पेट विल कंटेन जीरो पॉंट टू फाइम मॉल आफ ऑक्सीजन एटम का मोल दिया है अब निकालना है मैगनेसियम फॉस्पेट का मोल कि यह स्मॉला और बीगर पार्टिकिल के बीच का रिएसम बताता है विए डाटा आपको एम जी थिरी पीओ फॉर का है और त्री कि ऑक्सीजन एटम का मोल दिया है कि जीरो पॉंट टू इसका मोल निकालना है अब ऑक्सीजन के संक्या यहां 12 है इसका मता अगर इसका डाटा दिया रहता है इसका डाटा निकालना होता है तो 12 से मल्टिप्लै करें और अगर ऑक्सीजन एटम का डाटा दिया है इसका डाटा निकालना है तो डिवाइड़ करना है 12 से यहां हम यहां से पर्मूरा लिखेंगे मोल आफ और और सीजन एक्टम मोल आफ और सीजन के संख्या 12 है 12 से मल्टिप्लाय करें इसका दिया है 0.25 यहां से मोल आफ तुवेल भी दा जायका दिवाइडेड होगा 0.25 यहां को कॉंसेप्ट ओफ बॉल्म दो कॉंसेप्ट आता है अला जी एम भी लाओ तुसरा गैस लोग ग्राम मॉलिकुल भॉलूम लॉग जिसको जी एम भी लॉग काते हैं यूज फोर गैस है अटीप खालाता है या इसी को और करकते हैं एंटीप फोल पहलुएश्रा मोकी तंडर टंप्रेचर पिसर या नॉर्माल टंप्रेचर है बिसरे श्तेंडर टंप्रेचर पिसर आइज तेंडर टंप्रेचर लुग जी या लिए 273 कल्विन उन प्रेशर के वह बात करें तो 1 Ateam 1 Ateam 1 a.team एक मोल गैस का वाल्लूम बाइद दसनाश चाल लीटर है अगर आप वाल्लूम निकालेंगे volume of 3 mol gas 3 into 22.4 litre अगर x mol का volume निकाले थख x into 22.4 litre. Volume of gas at NTP is equal to mole into 22.4 यहां से mole का फर्मुला आएगा given volume later में at NTP या STP by 22.4 मूल का अबराल तीन फर्मुला होता है नम्मर और पार्ट के लिवाए एने given mass by formula weight और तीसा फर्मुला या volume gas का at NTP by 22.4 लीटर मूल हमारा एक जेक्शन है जिससे तीन टर्म को हम डिटर्माइन कर सकते हैं अगर मोल से पार्ट के लिगाना यहने से मल्टि प्लै करते हैं मूर से महास निकाला है तो मल्टि प्लै כब इसक। वोल्म निकालना है तो मल्टिप्लाइ करेंगे 22.4 से इसका मिताब मोल से कोई भी डाटा निकालते हैं तो मल्टिप्लाइ किया जाता है और किसी भी डाटा से अगर मोल प्याना है तो डिवाइडेट करेंगे जैसे आपका पार्टिल से मोल प्याना है डिवाइडेट करना है से आपका गीवेन मास से मोल प्याना है डिवाइड करना है फर्मूला वेट से और आपका वालूम से अगर मोल प्याना है तो डिवाइड करते हैं 22.4 इसमें गैस लॉव जिसमें आता है गैस लॉव में एक क्वेस्चन दिया गया था पीवी स्कॉल टू एन आर्टी यहां एन मोल को इंडिकेट करता है मोल जिसको एन से रिप्रेजेंट करते हैं पीवी बाई आर्टी अ पीवारे बात करें प्रेशर आप गयास इन एटियम जब भी यह लॉग में आप एक्वेस्ट में फर्मूला यूज करेंगे तो प्रेशर को जब भी रखना एटियम में अगर सेंटीमीटर का डाटा दिया रहें तो 76 से डिवाइड करते हैं एटियम निकल के आता है एमम का डाटा दिया रहेगा तो सेवल सिक्स्टी से डिवाइड करेंगे तो वहां से एटियम निकलेगा प्रेशर को जब भी रखना है एटियम में लखना है बहुलम को लीटर में रखना है और वन मीटर क्यों बढ़ावा होता है 1000 DMQ बढ़ाव 1000 लीटर 1 cm Q बढ़ावा 1cc बढ़ावा 1 ml होता है और हमारा गास कॉंस्टेंट है यूनिवासल गास कॉंस्टेंट कालाता है जिसका वहलू होता है 0.082 ATM लीटर पर मूल पर केल्विन ती हमारा टमप्रेचर है टश्यक्त डिग्री सेल्सीट में पलस कर देना है 273 केल्विन आगे में यदिटेल से निकरना है जांपर रहे सारी बाते करेंगे लेकिन मौल कॉंसर्ट में कुछ एसलोग का प्रोब्लम दिया गया है इसलिए ये फर्मुला मोल का चोथा फर्मुला है मोल बढ़ावर पीभी भाई आटी यानि अगर एस्टीपी और एंटीपी पे डाटा नहीं जया रहे सबाल में अगर स्पीज़ी और एंटीपी का जिक्र नहीं किया रहे प्रेसर और टं प्रवाप्पर देंस्ती आप्र देंस्ती कि दिन्सिटी के वारे में पहले साब जानते है गजनत का नाइन थेत्म यह स्टडिक हैंगे आदिन्सिटी के वारे में कहेंगे मास कुपाय वार बड़ी इन पर यूट वॉल्म एकाई वालम ने मास को पाय किया जाता है बड़ी के दोड़ा वही हमारा डेंसिटी है और डेंसिटी यूज काते हैं सॉलिट लिक्विड और गैस की डेंसिटी का फर्मूला था मास भाय वालूम कि रहें है आइए है खट अगरं देंसिटी यह एंटी यह का फर्मूला जानते हैं गीवन मास भाय फर्मूला वेट यहां से मास अगर निकालना है तो मोल में मल्टिप्लाय करें गे किस यह फर्मूला वेट से मास निकल गया मोल का दूसरा फर्मूला जानते है जीवन बॉलूम एट अनटीपी बाग 22.4 फादर यहां से आप बॉलूम निकालेंगे तो बॉलूमा मोल इंटू 22.4 दोनों एक्वेशन को इक्वेट कहते हैं प्राम एक्वेशन फर्स्ट एंच्थ सकेंट मोल मोल कैंसेल होगा ये तो हमारा देंसिटी का लाता है डेंसिटी बराबर आ गया फर्मूला वेट बाइ ट्वैंटी टू पॉइंट पॉइंट फॉर्ट इसका यूइट होगा गराम पर लीटर ये देंसिटी टर्म जो यूज करेंगे यूज भोर गैस इसका में तो गैस का आप डेंसिटी निकाल सकते हैं अगर आप फर्मूला वेट जानते हैं किसी भी गैस का स्टीपी और एंटीपी पे डेंसिटी कल्कुलेट कर सकते हैं यदि हमें फर्मूला वेट के आते हैं अब यहां पर देखो 22.4 लिटर यह तो कॉंस्टेंट भोल्म आप कॉंस्टेंट वेट इसका में तब देंसिटी डारेक्ट्ली पॉस्टन हो का फर्मूला वेट यहां से 1,2 का फर्मूला लेट लेएंगे टे 1 by D2 बराबर हो जाएगा फर्मूला वेट को M से मान लेते हैं M1 by M2 यहनि देंसिटी का रेशियो और मोलिकुलर वेट का रेशियो बराबर होता है एक और आप जानते हैं मोल का रेशियो is equal to volume ratio, is equal to particle ratio, but not equal to mass ratio मोल रेशियो, volume रेशियो और particle ratio बराबर होता है मूल का फर्मुला होता है गीवें वरलूम बद 20 2.4 सकतें यह तो कॉंस्टेंट है मोल डारेक्ली पनौहं मोलं कि सकंतर मोलभ अधियो देश्यो और पार्टी लेस्यु बराबर होता है लेकी मांसी चुखी बराबर महीं होता है तो यह ध्यान रखना density का ratio और molecular weight का ratio क्या होता, always बरावर होता है, vapor density, vapor density, जिसको short form में भीरी काते हैं, the density of gas with respect to density of H2 gas, हाइडरोजन गैस की रिस्पेक में किसी गैस का अगर डेस्टी निकालते हैं तो वह डेस्टी हमारा भयाप डेस्टी में इस होता है उंभ दिनसटी का फर्मुला हो अजहेगा ? अ के डेस्टी आफ गैस बते डेस्टीन ओफ अच गैस अभी जस्ट परहें कि density का रेशियो और molecular weight का रेशियो ब्राबर है यहां से यह भी कर सकते हैं Molecular Weight, Of Gas बते molecular weight of H2, और H2 का molecular weight आप जानते हैं इसका मतर्ब उनिप्र निश्टी का एक न्या परमुलाय गया molecular weight by two अब मॉलिकुलर वीट में 2 से डिवाइड डिवाडेट करेंगे यहां से ब्यपार डिंस्टी मुटन है इसका मतब धैपार डिंस्टी डार्यक्तली पॉश्टा होता है यहां से यह भी कहेंगे कि वैपर देंस्टी का रेशियो वी दी वन वाई वी दी टू बराबर एम वन वाई एम तू वैपर देंस्टी का रेशियो और मोलेकुलर वेट का रेशियो क्या होता है बराबर होता है तो अबरॉल कंक्लूजन यह इंकला कि देंसिटी का रेशियो हैं के वह अपरनिंसिटिटिक अधियोग और मोलिकुलर वेट का रेशियोग बराबर होता हैं अग जली हीज़िसी ब सवाल देखते हैं हैं ूसिली सवाल में आपका अच्छा सवाल लेके आये हैं हैं il देंसिटी वह पर देंस्टी और ऑप पर और स्वाल का रहें कि हाएं ड भॉलम उफ टुमोल है डिशा गडे हाओं डेंट इटन हैं डो स्टीप छलवर ढूल डिया है है स्टीपी और उसका भॉलम निकान गौन ऐस तो सलूसर्ण के बारें बाक करें है ईँ है आपको हाइड्रोजन डिया है cos और इसका मोल दिया है अपोада दूंगusa आ तक है इस सबसे पहला काम करना एस्टो का मोल निकल नुए है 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 हाइड़्ोजण एकम का अगर मोल दिया है یہ स्टू का मोल निकालना है फिर वही कॉंसप्राकık इस मॉलर क्यों ऑब कर इससे निकालना होगा इसमें 2 है, 2 से multiply करें लेकिन hydrogen atom ये smaller है और smaller से अगर बीगर निकालते तो divided करते हैं और bigger से अगर स्मॉलर को calculate करते हैं तो multiply कि यह Allव सब्सक्राइब करें तो मल्टिप्लाइब करें इसका मोल आजाएगा तू बाइट तू वन अब एक मोल अगर हाइडोजन गैस तो उसका बॉल्म कितना हो जाएगा तो बॉल्म आप एच्टू गैस 22.4 सकेंड कोच्चन है कि दिवेट आप इतना एमल 350 एमल ऑफ एडाय तोमिक गैस एट एस एट जिरो डिगी सी एड टू एट्यम प्रेशर इज वन ग्रम दिया वालूम दिया है तंप्रेचर दिया है प्रेशर दिया और वेट दिया तब आपको कारा है पाइंडि वेट आफ वन एक एक एकम का वज़न निकालना सबसे पहला काम करना है जो डाटा दिया गया इस डाटा की मज़द से मोलेकुलर वेट निकालेंगे इसलिए कि दाइटोमिक गैस है दाइटोमिक गैस है दो एक्टम से बना हुआ गैस है यह दाटा दिया गया है कोच्चर में आपका टमप्रेचा जिरोडिगी सी अगर टमप्रेचा जिरोडिगी सी और इंटु टी का मानों था 22.4 लिए अगर टमपरेच्छ तो और्टी और इंटु टिक ऑंणो का 24.4 और 27 ऑज़ी और इंचुत और टिका मशनुत 24.6 अक्सर टम प्रेच्चर जो जिक नो ता यह तो 0-degree सी या 25 जी या 27-degree सी तो यह वेल्यू याद कचना 25 दिवाइजी और इंतु टी का आमानों का 24.4 दिविन 27 डिग्री सीह और इंतु का आमनों लेटा 24.6 कश्जब तेंव तू जिकर अघ्ज जिकर टाаль हसं जिरो डिजी या 25 डिदिवन्ट जिसे बटिस पाएं ओंती अगररक ही सोगी स१ Assistant तो आप दो मोलीकुलर वेट का फर्मूला हो जाएगा डबलू आर टी बाई पीवी यह एम को इदर ले जाएंगे यह मोलीकुलर वेट है तो पीवी क्या हो जागा डिवाइडर में जागा चलिए साड़ा डाता दिया वेट दिया है वन आर्टी का मान 22.4 प्रेसर 2 दिया है वोलूम 0.35 दिया है इसको मल्टिप्लाइ करेंगे यह 22.4 बाई 0.7 यह पॉइंट यह पॉइंट केंसिल हो जागा यह तो हो जागा 32 अगर मोलीकुलर वेट एक्सटू का गया डाय टामिक है मान लेते हैं एक्सटू कोई डाय टामिक है इ इसका मतलब एक्सटूमिक वेट आप एक्स का हो जागा 16 और मास ओफ वन एक्टम एक्सटूमिक वेट बाई अने यहनि 16 बाई अने यह ग्राण तीसरा कोच्चन दिया है find the mass of one mole of gas of density 0.1784 gram per liter at NTP इसका मतलब density दिया है और एक मोल का मास निकालना है और यहाद कि एक मोल का मास अगर निकालते हैं तो वो फर्मूला बेट के बराब होता है कि देंसिटी का फर्मूला आप जानते हैं कि STP या NTP पे फर्मूला वेट बाई 22.4 यहां हम मोलेकुलर वेट निकालेंगे कि देंसिटी हमें दिया गया है 0.1784 इंटो 22.4 लगवग फोर के आसपास है चौथा और लास्ट कोच्चत हैं देंसिटी ओप एयर का देंसिटी दिया हुआ है फाइंड दी भेपर देंसिटी एयर का भेपर देंसिटी निकालना है इसका मतर्ड भेपर देंसिटी का अभी जस्ट फर्मूला परहें तो मॉलेकुलर वेट बाई 2 और air का molecular weight यह याद अखना है average molecular weight उता है 28.8 इसकम तो यहाँ density term का use नहीं करेंगे क्योंकि hydrogen gas का density नहीं दिया है vapor density का दो फर्मुला है density of gas by density of H2 gas और दूसरा फर्मुला है molecular weight by 2 क्योंकि यहाँ air का density तो दिया हुआ है लेकिन hydrogen gas का density दिया हुआ है इसलिए दूसरा फर्मुला यूज करेंगे और molecular weight air का fix होता है 28.8 होता है यहाँ से vapor density calculate करें mole concept part 1 का section यह समापत होता है यह video अगर आपको अच्छा लगा हो तो like करें दोस्तों के साथ share करें तथा इस channel को subscribe करना मत भूले क्योंकि इस channel के मदद से chemistry का सारा video आप तक पहुछेगा इस video का view comment box में जरूर लिखें क्योंकि अुमाली कहा Reports क्योंकि बाहँ पहुझें क्योंकि झाल झाल